सर्विस का catalogue. सर्विस के catalogue में पेयर नहीं होता, क्लोन नहीं होता, हमेशा नया बनता है। तो नया catalogue बनाने का है। Catalogue services add new offering, कहाँ जाओगे? Catalogue services add new offering. बोलो क्या ले लो category?
Sir housekeeping
Gen
निकालो।
housekeeping
AMC AMC sir computer AMC.
genset.
Man power man power.
Man power का ले लो सर।
दो कैट दो कैटेगरी लूँगा कोई भी।
Genset.
Man power का ले लो सर, man पावर का।
तो man power ले लो। मैन पावर का तो कर लिए।
मैन पावर क्या Outsourcing?
Outsourcing sir.
Minimum Minimum
Outsourcing man power.
Hmm outsourcing man.
ये catalogue थोड़े डिफरेंस है अलग से। मैन पावर में अभी एक नया अपडेट आया, वो है लीन। इसके बारे में आपको जानना जरूरी है। lin number पता है जो लोग मैन पावर दे रहे हैं सर्विसेज, लिन क्या होता है? एल I N. लिन मतलब लेबर आइडेंटिफिकेशन नंबर। इससे पहले के रूल्स के बारे में यदि हम लोग बात करें तो पीएफ, ईएसआईसी, लेबर लाइसेंस, ये सबको लीन के अंदर रखा गया था कि ये लोग सब लोग इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट देते हो तो आप लीन में आते हो। बाद में क्या किया गया, सबको मर्ज कर दिया गया कि सबका एक ही नंबर जनरेट होगा। जैसे क्या हो रहा था कि आधार के साथ सबको बोला लिंक कर दो, तो आपका आधार नंबर मिला तो उससे सब डिटेल्स आपका पता चल जाएगा। गवर्नमेंट ने ऐसा कर दिया। तो ऐसा ही लेबर में यदि आपने पीएफ निकाला है, ईएसआईसी निकाला है, तो सिर्फ lin number आपने दे दिया तो lin number से यह पता चल जाएगा जो आपके कंपनी ने क्या क्या है आपके पास, पीएफ है क्या, ईएसआईसी है क्या, लेबर लाइसेंस है क्या, या फिर पीटीआरसी पीटीईसी है क्या। ये सब जो कंप्लायंस के डॉक्यूमेंट थे सब लीन में मर्ज कर दिया, एक ही नंबर से पता चल जाएगा। जैसे कि आपको एम परिवहन यदि आप लोग यूज करते हो, शायद सब लोग यूज करते ही एम परिवहन, परिवहन का ऐप होता है ना, उसमें जैसे अपना गाड़ी का नंबर डालोगे वैसे ही पता चल जाता है आपके गाड़ी का इंश्योरेंस है नहीं है, गाड़ी का आरसी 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 का नाम, नाम क्या है, किसके नाम से गाड़ी है, इसका क्या बोलते हैं, और पीयूसी, पीयूसी है कि नहीं है। मतलब आपका अभी वहीं पर एम परिवहन से एक नंबर पे पूरे गाड़ी का हर चीज ट्रैकिंग होना चालू हो गया। इंश्योरेंस है कि नहीं, कब तक है, वैलिड है कि नहीं, है ना। तो अभी वो सबको सेंट्रलाइज बना दिया। पहले क्या होता था, इंश्योरेंस है तो उसकी कॉपी अलग लो, वो वहाँ पे अपडेट नहीं होता, तो हम लोग क्या करते थे, एडिट, इंश्योरेंस नहीं है तो एडिट करके भी चला देते थे। अभी और एडिट वेडिट नहीं चलेगा, क्योंकि ऐप पे सब कुछ एक ही झटके में दिख जाता है। सेम इसी फॉर्मूला को अपनाया गया यहाँ पे।
लीन के थ्रू से। पहले भी लीन था पर इतना अपडेटेड रूप में नहीं था। तो आपके जो भी लेबर के रिगार्डिंग कंप्लायंस है, man पावर मतलब आप कोई भी man पावर को दे रहे हो गवर्नमेंट को, आउटसोर्सिंग कर रहे हो, है ना, मतलब man पावर सप्लाई कर रहे हो, इसमें सब कुछ आ सकता है, इंजीनियर भी हो सकता है, डॉक्टर भी हो सकता है, नर्स भी हो सकता है, अनस्किल्ड लेबर भी हो सकता है, वेटर भी हो सकता है, कुक भी हो सकता है, कुछ भी, सब कुछ। यदि आप कोई man पावर दे रहे हो तो उसको हम लोग manpower outsourcing बोलेंगे। और manpower outsourcing के लिए कंप्लायंस मैंडेटरी है, ये तो आप लोग सबको पता है, जो लोग man पावर में काम करते हैं उनको पता है होता है कि यदि आप man पावर सप्लाई कर रहे हो तो आपके पास लेबर लाइसेंस, पीएफ, ईएसआईसी वगैरह ये सब चीजें होनी ही चाहिए। तो ये सबको एक कंबाइंड रूप में किया लीन ने। तो lin number यदि आप निकाल लेते हो तो आपको lin number से ये पता चल जाएगा कि ये सब कुछ आपके पास पीएफ है कि नहीं, आपके कंपनी के नाम पे ईएसआईसी है कि नहीं, आपके पास लेबर लाइसेंस है कि नहीं, और जो भी कंप्लायंस है वो सब आप मेंटेन भी कर रहे हो कि नहीं, ये सब लीन अकेला बता देगा। तो यही चीज आपका लीन, क्योंकि अभी ये नया अपडेट हुआ है, एक महीना भी नहीं हुआ इसको अपडेट करके। पहले man पावर में कोई प्रॉब्लम नहीं था, डायरेक्ट आप डाल सकते थे। क्लियर है? लीन मतलब man पावर के लिए लीन मतलब किसी को कोई डाउट्स?
नो डाउट्स।
चलो, और एक चीज man पावर में जानना है, man पावर में रेट नहीं रहता। lin number निकालना पता है क्या?
नहीं।
नहीं।
नहीं सर।
पीएफ निकालना पता है क्या? पीएफ, पीएफ कैसे निकालते हैं? पीएफ का लाइसेंस?
नहीं।
नहीं। अरे फिर हम हैं, किसी को चाहिए तो हमारे से पीएफ निकाल लेना है, खुद भी निकाल सकते हो पीएफ, इतना इजी है, कहीं जाने की जरूरत नहीं।
नहीं, पीएफ निकालते हैं। हाँ सर, हम निकाल।
lin number पीएफ के वेबसाइट में मिलता है। क्या बोलते हैं इसको, कौन सा वेबसाइट है? श्रम सुविधा लिन एल lin registration. आ, देखो यहाँ पे मिलेगा आपको लीन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, श्रम सुविधा के ऐप पे ही है। हम्म, यहाँ पे लीन मिलेगा। Now your L I N labour identification number. तो जब आप पीएफ नंबर वगैरह डालोगे उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे डिटेल्स खाली डाल दो, कंपनी का नाम डाल दो, पैन कार्ड का नंबर डाल दो, कोई सा भी डिटेल डाल दो, और उसके अकॉर्डिंगली आपका एक लीन का डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएगा। यदि नहीं निकाल रहे हो तो यहाँ पे कुछ भी नहीं निकाले हो तो यहाँ पे सब डिटेल्स भरो, या तो यहाँ से भरो पीएफ क्या है आपके पास, पीएफ है, ईएसआईसी है, क्या है, ईपीएफ है, तो ईपीएफ का रजिस्ट्रेशन नंबर डालो, वेरिफिकेशन ये कोड डालो, सबमिट कर दो, तो भी आपको लिन का सर्टिफिकेट यहाँ पे मिल जाएगा। और वही सर्टिफिकेट इधर अपलोड कर देने का। इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट चलेगा, देखो इतने सारे में, इसमें से यदि आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स है तो आप lin number निकाल सकते हो। क्योंकि ये इसलिए मैं बता रहा हूं, पहले ये बताता नहीं था मैं, अभी इसलिए बताना जरूरी हो गया क्योंकि मार्केट में इसकी डिमांड आ गई और लोग इसके लिए मनचाहा पैसा देने लगे, छोटे से चीज के लिए दो दो तीन तीन चार चार हजार पांच पांच हजार रुपया ले रहे। सब कुछ आपके पास है, lin number तो निकालना है खाली, वो तो आप भी निकाल सकते हो, कुछ बड़ी बात नहीं, इजी है, है ना। तो इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट्स है आपके पास तो वो चूज करो, डिटेल्स डालो, सबमिट करो, lin number आपको मिल जाएगा। जनरली पीएफ लेबर, यदि आप लेबर पे काम कर रहे हो, man पावर पे काम कर रहे हो, तो पीएफ और ईएसआईसी होना चाहिए, एटलीस्ट पीएफ तो निकालो, ये समझ लो। तो ये था फर्स्ट टर्म्स। दूसरा है अपना रेट। हम लोग man पावर में रेट के बारे में बात कर रहे हैं। man पावर में आप लोगों ने रेट कोट किया है अभी तक किसी ने?
नहीं।
नहीं किया है।
किया है सर, किया है sir.
कैसे कोट करते हो man पावर में rate?
Sir minimum wages circular के सर, स्टेट गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिमम।
मिनिमम वेजेस, बस हाँ जो भी है गवर्नमेंट का मिनिमम वेजेस रहता है। यहाँ पे रेट नहीं रहता, प्रोडक्ट की तरह रेट नहीं रहता। जो मुझे ये मास्क दो सौ रुपए में बेचना है तो दो सौ में बेचूंगा, ऐसा नहीं रहता। आपको इस पे सिर्फ प्रॉफिट परसेंटेज बताना पड़ता है। मिनिमम वेजेस गवर्नमेंट डिसाइड करती है, या जो गवर्नमेंट वो आप किस एरिया में आते हो। यहाँ पे रेट हमेशा बदल जाएगा, हर जगह पे आपको रेट एक नहीं मिलेगा। अभी पूना में ही, पूना में टोटल पांच जोन है, zone one, zone two, zone three, zone four, zone five. हर एक जोन का रेट अलग है। यदि हम लोग बात करते हैं यहाँ पे पुणे का ही लेता हूं, तो पुणे में टोटल पांच जोन है आई थिंक, मुझे अभी पूरा तो अभी याद नहीं आ रहा है, पर पुणे में मुझे पता है कि जोन पांच है, ऐसे रहता है। जोन कैसा डिसाइड होता है?
मुंबई में
उसके अकॉर्डिंगली डिसाइड होता है, मतलब कहाँ पे कितना प्रोग्रेस है, कहाँ पे कितना पैसे वाले हैं ना, या फिर <laughs> क्या बोलूंगा उसको, डेवलपमेंट कहाँ जाता हुआ है, तो वहां पे उसके अकॉर्डिंगली जोन एक डिसाइड होता है। तो इस जोन में अभी जोन वन हुआ है, तो जोन वन में मान लो हम लोग अनस्किल्ड लेबर के बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं अनस्किल्ड लेबर का। तो अनस्किल्ड लेबर यदि आप वहां पे सप्लाई कर रहे हो जोन वन में कहीं पर भी, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो या गवर्नमेंट हो, कहीं पर सबके लिए रूल सेम है। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट के लिए रूल अलग है, प्राइवेट के लिए अलग, प्राइवेट के लिए भी यही रूल लागू होता है। उसके एक मिनिमम वेजेस होगा अनस्किल्ड लेबर का, तो वो रेट मान लो हम डालते थे जोन वन के लिए साढ़े चार सौ है, जोन टू के लिए फोर फिफ्टी फाइव है, जोन थ्री के लिए चार सौ पच्चीस है, जोन फोर के लिए चार सौ साठ है, जोन सिक्स के लिए फोर फिफ्टी फाइव है। ऐसा रेट गवर्नमेंट डिसाइड करती है।
ये हर साल तीन महीने में, छह महीने में बदल भी सकता है। ऐसा गवर्नमेंट की तरफ से रेट आता है। अभी रेट बोलेंगे कहाँ मिलेगा, तो ये रेट मिलेगा आपको लेबर ऑफिस में। लेबर कमिश्नर के ऑफिस में जाओगे तो वहां पे हर एक जोन का हर का रेट रहता है। इसमें चार कैटेगरी होते हैं, अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड, स्किल्ड और एक क्या होता है, और एक होता है कुछ, ठीक है। एनीवे, सबका आपको ऐसा रेट मिल जाएगा। अभी आप यदि जोन वन में जहां जो जो एरिया जोन वन में आता है वहां पे काम कर रहे हो तो वहां पे आपको कम से कम साढ़े चार सौ रुपया रेट मिलेगा ही मिलेगा, उससे कम नहीं दे सकता कोई भी। इसको ही बोलते हैं मिनिमम वेजेस। क्लियर हो गया? तो यहाँ पे जब गवर्नमेंट आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट देगी तो वो अपने अकॉर्डिंगली आपको रेट देगी। जो मैं जोन वन में काम निकला है वो बोलेगी मैं आपको चार सौ साठ रुपया रेट देता हूँ, चार सौ पचास से तो कम दे नहीं सकता, उसके ऊपर दे सकता है, तो वो बोले चार सौ साठ रुपया दे दूंगा। तो यदि आप चार सौ साठ में उसके साथ काम करोगे तो आपको तो जो आपके पास जो आदमी काम पे आएगा उसको तो आपको ये पैसा उनको भी देना है, सेम पैसा आपको चार सौ आठ मिलेगा, ये चार सौ साठ रुपया आप उसका आपको भी आपके लेबर को देना है जो आपके पास काम पे आएगा, क्योंकि ये लेबर का हक है। जो आपके पास काम पे है man पावर, जो पैसा गवर्नमेंट से आपको मिलेगा वही पैसा आपको भी उनको देना पड़ेगा। आप उसमें एक रुपया कमा नहीं सकते क्योंकि उसका पेपर गवर्नमेंट को सबमिट करना पड़ता है। जो हमने जो पैसा दिया वो पैसा आपने उसको दिया कि नहीं, या उसको कम तो नहीं दे दिया, तो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उसका वो हक का पैसा है। तो आप क्या फ्री में काम करोगे? आपको तो कुछ प्रॉफिट चाहिए। तो इसीलिए आप सिर्फ इसके ऊपर प्रॉफिट परसेंटेज डिसाइड करते हो, मुझे पांच परसेंट प्रॉफिट चाहिए, मतलब जो भी रेट आएगा रेट तो आपको हर एक आदमी के ऊपर पांच परसेंट का प्रॉफिट मिलेगा, वही आपका पैसा है। हाँ वो अलग बात है, आप यहां से भी पैसा निकाल लेते हो, वो जो लोग man पावर में काम करते हैं उनको पता है यहां से भी पैसे पैसा निकालने का। तो ये man पावर है। चलो कोई डाउट है इसमें?
दोबारा बताओ सर।
क्या
ये चार सौ पचास से शुरुआत से अनस्किल्ड।
ये गवर्नमेंट रेट डिसाइड करती है, गवर्नमेंट,
ठीक है।
ये गवर्नमेंट का रेट है, इसके नीचे आप पैसा नहीं दे सकता, इसके ऊपर दे सकता है, इसके नीचे नहीं दे सकता।
ठीक है। ये चार सौ साठ रुपए जो है गवर्नमेंट इसको अप्रूव करेगी?
हाँ, वो तो गवर्नमेंट के ऊपर है, जो डिपार्टमेंट है। प्राइवेट में काम कर रहे हो तो प्राइवेट कंपनी डिसाइड करेगी जो मुझे कितने में देना है, चार सौ साठ में, चार सौ पचास के नीचे नहीं दे सकता, वो पांच सौ भी दे सकता है, चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, सबके लिए सेम रूल है।
ये मार्जिन आप सर आपने ये पाँच परसेंट मार्जिन बताया है।
हाँ
पाँच परसेंट मार्जिन तो बहुत कम है, कम से कम बीस परसेंट मार्जिन का रहता है।
वो आपके ऊपर है, मैंने ऐसा एग्जाम्पल के लिए पांच दिया, आप हंड्रेड परसेंट मार्जिन ले लो, पांच सौ मिला और पांच सौ आपको प्रॉफिट मिलेगा फिर।
तो हजार रुपये नहीं हो जाएगी?
हाँ हजार रुपया हो जाएगा आपका रेट।
हजार रुपये में विभाग मानेगा नहीं।
हाँ सर।
रुको ना सर एक मिनट, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये सिर्फ आपको मैंने तरीका बताया कि आपको प्रॉफिट कितना लेना है वो आप डिसाइड कर लो, वो आगे आप बताऊंगा। आयुष सर बोलिए।
तो इसमें जैसे आपने सिर्फ अमाउंट अमाउंट लिख दिया, इसमें कुछ जीएसटी का भी तो होता होगा एडिशन?
इसमें ये जो रेट है इसमें इंक्लूडिंग ऑफ जीएसटी रहता है।
अच्छा, तो जैसे हम जो
गवर्नमेंट जो भी रेट देगी उसमें इंक्लूडिंग है।
तो हमें जो जीएसटी पे करनी पड़ेगी वो इसमें से निकालनी पड़ेगी।
हाँ उसमें से आप निकाल के बाकी का जो पैसा होगा वो ले आप आपके man पावर को दोगे। जगताप सर।
हाँ सर, आपने बताया कि इसमें से भी पैसे निकलते हैं जो man पावर में काम करते उसको पता है, तो कहाँ से निकलते मतलब?
हम्म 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 हम्म। वो तो आपको काम करते हो तो आपको पता चल जाएगा, नहीं तो जैसे काम करोगे वैसे पता चलेगा।
<laughs> ठीक है।
मोहन सर।
सर मैं ये कह रहा था कि एक हजार रुपये जब अगर हो जाएगा पाँच पाँच सौ रुपये तो गवर्नमेंट अप्रूव, डिपार्टमेंट अप्रूव कैसे करेगा?
हम्म। सर वो तो गवर्नमेंट के ऊपर है आपका, आप रेट डाल सकते हो, मैंने ऐसा बोला। काम मिलेगा कि नहीं वो सबसे कम रेट जो देगा उसको काम मिलेगा।
हम्म, वो तो है बराबर।
हाँ तो आपको यदि आपका रेट सबसे कम है तो आपको मिलेगा।
इसमें सभी टैक्सेस इंक्लूडेड हैं,
सब कुछ इंक्लूड है, आपको अलग से कुछ नहीं मिलेगा।
ईपीएफ, ईएसआईसी वगैरह वगैरह सब।
सब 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 सब।
ठीक है, ओके।
चलो तो डालेंगे कैसे इसको, पहले आपको ऐड करोगे तो यहाँ पे एक एक्सपीरियंस का ऑप्शन आता है, एक्सपीरियंस बोल के बोलते हैं। ये देखो मैंडेटरी नहीं है, है क्या मैंडेटरी? इसमें लिखा रहा है मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है, चाहो तो डाल सकते हो। तो आप एक्सपीरियंस जो डालोगे वो गवर्नमेंट का ही डालना पड़ेगा, प्राइवेट का नहीं चलता। तो आपने जिसके साथ काम किया उनका नाम, वर्क ऑर्डर होगा तो ऑर्डर नंबर, कब प्रोजेक्ट का वैल्यू कितना था और ड्यूरेशन कब का था, और यहाँ पे वर्क ऑर्डर का कॉपी अपलोड करोगे। और फिर जहां से आपको काम मिला वो buyer का पूरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ईमेल आईडी वगैरह सब। जब ये अपलोड करोगे तो जेम वेरीफाई करेगा ये buyer के साथ जो ये वर्क ऑर्डर सही है क्या। ये यदि बोलेगा हाँ ये सही है तो आपका ये अप्रूव होगा catalogue, नहीं तो अप्रूव नहीं होगा। तो इसके वजह से जब एक्सपीरियंस की मैंडेटरी होती है जिसमें हम उसी में एक्सपीरियंस डालते हैं, नहीं तो एक्सपीरियंस को छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें मैंडेटरी, नहीं तो बाद में मैंने डाला वर्क ऑर्डर भी सही है और अप्रूव वो buyer ने अप्रूव ही नहीं किया तो मेरा catalogue रिजेक्ट हो जाएगा। हाँ, या पे आपने जेम से आपको ऑर्डर मिला है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप डायरेक्ट वो वर्क ऑर्डर अपलोड कर दो, वो बाय डिफॉल्ट अप्रूव हो जाएगा क्योंकि जेम वो खुद वेरीफाई कर लेगा।
जोशी सर।
सर ये catalogue बनाते समय ये अपलोड करना है कि टेंडर के टाइम पे अपलोड करना है?
बनाते वक्त, बनाते वक्त हम बना ही रहे ना catalogue.
अच्छा, बनाते समय ना, ठीक है, ठीक है।
हाँ हाँ। दिनेश सर।
सर ये आप ऑर्डर डालने का बात कर रहे हैं, ये तो फिर अपने को जो ऑफलाइन ऑर्डर मिला है वो डालना है ना इसमें।
हाँ हाँ, ऑफलाइन, जो ऑफलाइन पहले हम लोग जब काम करते थे।
पहले जो काम करते थे अभी तभी हमने जो ऑर्डर लिया है, लेकिन उसमें समझो अपने बायर का डिटेल डाला तो वो बायर के ऊपर पड़ता है कि वो अप्रूव करे या ना करे।
हाँ हाँ, ई प्रोक्योरमेंट में या ऑफलाइन ना करे। हाँ, उनको जो मेल आईडी है उसमें मेल करेगा वो।
तो मतलब जेम उनको कॉल करके फिर वो वेरीफाई कर लेता है कि भाई ये आपने इन्होंने दिया है तो ये आपने बराबर किया है क्या ऐसा, ये अमाउंट ये है और ये आपने ऑर्डर दिया है क्या ऐसा।
बराबर बराबर। Yes yes.
Okay okay okay. तो बेसिकली कर देते हैं ना लोग कि नहीं करते अभी ऐसा है।
नहीं करते सर, वो लोग मेल ही चेक नहीं करते, मेल में डालता है, मेल चेक ही नहीं करते। फिर आपको उनके पास जाके उसको बताना पड़ेगा, मेल आया होगा उसको आप रिप्लाई दे दो।
और ये डालना, एक्सपीरियंस डालना जरूरी है कि <coughs> नहीं डाले तो क्या होता
देखो डिपेंड, इसमें मैंडेटरी है क्या एक्सपीरियंस के बाद स्टार मार्क नहीं है तो मैंडेटरी नहीं है।
है? अच्छा,
जिसमें ये तो डिपेंड अपॉन catalogue होगा, जिसमें
लेकिन ये डा-, डाला हुआ उतना अच्छा रहेगा ना, मतलब क्योंकि एक्सपीरियंस दिखेगा ना उसमें।
वो आपके ऊपर है, यदि डालोगे तो फिर आपको अप्रूवल तक वेट करना पड़ेगा।
अच्छा।
जोशी सर।
आ, सर थोड़ा ऊपर ले लो, ये सर्विस लेवल एग्रीमेंट और डिस्क्रिप्शन में आ, हम लोग को क्या डालना है, ये क्या करना है
हाँ, इसमें आपको कुछ नहीं डालना है, इसमें आपको ये सर्विसेज क्या है इसके बारे में ये बता रहा है। और एस एल ए जब आपको वर्क ऑर्डर मिलता है ना, तो ये वर्क ऑर्डर का ड्राफ्ट कॉपी है पूरा
बताना है। अच्छा, ये ड्राफ्ट हो गया एग्रीमेंट का, ओके ओके।
एग्रीमेंट, ये दोनों है।
ये दोनों जो फिलअप करना है वो एक्सपीरियंस से फिलअप करना है।
एक्सपीरियंस से चालू होता है, एक्सपीरियंस मैंडेटरी रहा तो करो, ऐसा मेरा सजेशन तो हमेशा रहता है कि हम एक्सपीरियंस मैंडेटरी, यदि जेम से ऑर्डर मिला है तो मैं फिलअप करता हूँ, जेम से ऑर्डर नहीं मिला है तो मैं कभी फिलअप नहीं करता, क्योंकि BUYER अप्रूव नहीं करता और catalogue रिजेक्ट हो जाता है।
ठीक
मैंडेटरी रहा तो करना ही पड़ेगा, है ना, तो मैं इसलिए इसको छोड़ देता हूँ, निकाल।
ठीक है, छोड़ देते हैं। ठीक है ठीक है सर, ओके।
करना है तो कैसे करना है वो मैंने आपको बताया।
ठीक है ठीक है सर, ओके।
रेट शीट पे आते हैं, मुझे लेबर कोई डालना है या कुछ भी डालना है, बोलो क्या डालूं। यहाँ पे देखो चार कैटेगरी, हाँ हाईली स्किल्ड है, अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड, स्किल्ड और हाईली स्किल्ड। बोलो किस कैटेगरी में ले लो?
अनस्किल्ड,
अनस्किल्ड।
मैं सर अनस्किल
अभी अनस्किल्ड में बहुत सारी कैटेगरी है, एडमिन, फाइनेंस में, IT technician, non IT से टेक्नीशियन, हेल्थ केयर या अदर्स।
अदर्स,
अदर्स, अदर्स में आपको सब मिलेगा, ये स्वीपर, ऑफिस पियून वगैरह मिलेगा, है ना।
अदर्स।
बोलो अब क्या क्या सब, क्या क्या सप्लाई करना चाहते हैं?
हम्म हम्म
मजदूर, लेबर, माली, sweeper, washer, attender, office peon, office boy, यहाँ पे बहुत सारे हैं।
कीपर,
आपको जो जो सप्लाई करना है ले लो। यहाँ पे ऐसा catalogue डालोगे, मान लो कुक का और इलेक्ट्रीशियन का प्रॉफिट यदि आपका सेम है तो आप दोनों एक साथ डाल सकते हो। यदि सबका अलग अलग है तो आप अलग अलग catalogue बनाओगे। मान लो मेरा ये तीनों का रेट सेम रहेगा तो मैं तीनों को एक साथ डालता हूँ। एडुकेशन क्वालिफिकेशन तीनों का कुछ भी नहीं है, बिना एडुकेशन वाले है।
हम्म।
तीनों में अभी तीनों के लिए सिमिलर होना चाहिए सब चीज, और ऐसा catalogue बनाओगे। Not required. PG post graduation नहीं है, एक्सपीरियंस तो मेरे पास जीरो टू थ्री इयर्स वाले एक्सपीरियंस वाले भी है और तीन टू सात वाले भी है, और भी है तो डाल सकते हो, सात से दस वाले भी है, और सबका रेट भी मेरा सेम रहेगा। कहाँ सप्लाई करना चाहते हैं? मैं पूरे ऑल ओवर महाराष्ट्र में करना चाहता हूँ तो महाराष्ट्र डाल दो। मैं सिर्फ अपने पिन कोड में सप्लाई करना चाहता हूँ तो सिर्फ अपना पिन कोड डाल देता हूँ, सिर्फ मैं इस पिन कोड में सप्लाई करना चाहता हूँ। ये पिन कोड छोड़ के मैं सोलापुर में भी सप्लाई करना चाहता हूँ, तो कहाँ सप्लाई कर रहा हूँ? ये पिन कोड प्लस सोलापुर, पूना में, पूरा पूना नहीं, सिर्फ पूना के इस पिन कोड में प्लस सोलापुर पूरा डिस्ट्रिक्ट, ऐसे भी डाल सकते हो। मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट भी डाल सकते हो जैसे मैंने डाला है। मिनिमम कम से कम कितना लेबर आप सप्लाई करोगे, तो मैं कम से कम मुझे तीन लेबर तो चाहिए या दस कम से कम, आप एक भी डाल सकते हो। और मैक्सिमम कितना दे सकते हो? मैं मैक्सिमम बीस लोग तक दे सकता हूँ। प्रॉफिट कितना लोगे? मिनिमम वेजेस तो इसमें फिक्स है, इसमें खाली प्रॉफिट डालना है। कितना परसेंट प्रॉफिट लोगे? 3.85 कम से कम, 99.99% मैक्सिमम। तो मैं 10% प्रॉफिट लेना चाहता हूँ, 10% डाल दूंगा। क्लियर? और इसको करेंगे सर्टिफिकेशन। अब इसमें देखो आईएसओ सर्टिफिकेशन मैंडेटरी नहीं है, कंप्लायंस और लेबर लॉस मैंडेटरी नहीं है, पर undertaking of labour identification number LIN mandatory कर दिया है, तो आपको यहाँ पे ये डालना ही पड़ेगा। डाल के इसको क्लिक here करो और यहाँ पे लिन का और अंडरटेकिंग का, लिन के रिगार्डिंग अंडरटेकिंग डालो, इसको अपलोड करो और वैलिड करके सेव कर दो और अप्रूवल के लिए भेज दो। जब ये पूरा ये चेक कर लेगा कि ये सब डॉक्यूमेंट्स आपका सही है, तो ये आपको इस तरीके से अप्रूवल मिल जाएगा। मेरा अप्रूव इसलिए है बिना सर्टिफिकेशन डाले क्योंकि मैंने ये catalogue जब ये नहीं था, lin number नहीं था, तब डाला था, इसलिए अप्रूव दिखा रहा है। मैं अभी यदि इसमें डाल दिया तो तुरंत ये रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि प्रॉपर ही लगेगा अभी, इसलिए रेट शीट भी आपको चेंज दिख रहा होगा। देखो पहले का रेट शीट कितना है मेरा, दो परसेंट है, यहाँ पे मिनिमम कितना है थ्री पॉइंट एट फाइव है, तो मुझे तो दो डालने ही नहीं देना चाहिए था। ये पहले पहले zero point eight five percent minimum था, अभी इसको बढ़ा के three point eight five percent minimum कर दिया। समझ में आ गया? फिर man पावर का कैसा डालना है और डालना है आपको ऐड, तो मल्टीपल डाल सकते हो और ऐड कर सकते हो। मान लो मुझे इंजीनियर भी सप्लाई करना है या अनस्किल्ड में ही सप्लाई करना है, अदर्स में ही करना है, पर मुझे अभी दूसरा कुछ करना है, कुक इलेक्ट्रिशियन छोड़ के दूसरा भी कुछ करना है, कारपेंटर देना है, या ड्राइवर देना है, या बुक मेकर देना है, बार्बर देना है, तो दे सकते हैं। उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, हाई स्कूल तक पढ़ा है, नॉट रिक्वायर्ड। आप ऐसे मल्टीपल catalogue बना सकते हो, जैसा चाहिए वैसा। कितने वाले हैं मेरे पास, सेवन टू टेन ईयर्स वाले एक्सपीरियंस वाले। कहाँ पे ये पूरा कहाँ सप्लाई करना चाहते हैं, ये मैं पूरे पुणे में सप्लाई करना चाहता हूँ, तो पूरा पुणे में। सेम मिनिमम क्वांटिटी, मैक्सिमम, जितने चाहिए आप उतना ऐड रो कर सकते हो। ऐड रो करो, उतने catalogue बनाते रहो। इंजीनियर देना इंजीनियर दे सकते हो, है ना, जैसे चाहिए वैसे दे सकते हो। मोहन सर,
सर ये प्रॉफिट का परसेंटेज समझ में नहीं आया दस परसेंट मतलब मतलब मैक्सिमम परसेंटेज अपने हिसाब से भी दे सकते हैं हम कितना
गवर्नमेंट आपको एक रेट देगी, जो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंगली रेट है पांच सौ रुपया, तो आपने दस परसेंट प्रॉफिट दे डाला है, तो इसमें दस परसेंट प्रॉफिट यदि ऐड कर दिया तो आपको टोटल हर मंथ एक आदमी के पीछे पर डे कितना पैसा मिलेगा, साढ़े पांच सौ रुपया। पांच सौ रुपया गवर्नमेंट का रेट फिक्स है, आपने दस परसेंट प्रॉफिट डाला है, तो पांच सौ में दस परसेंट प्रॉफिट कितना हो गया, पचास रुपया।
पचास रुपए।
आपको डेली साढ़े पांच सौ रुपया पर आदमी के पीछे आज पैसा मिलेगा। सिंपल लॉजिक है,
सही है।
ठीक है।
हम्म, ठीक है।